मैं डॉक्टर श्वेता संपूर्ण स्वास्थ्य चैनल पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। मैंने अपने पिछले वीडियो में थायराइड की समस्या, उसके symptoms और homeopathic medicine के बारे में बताया था। अगर आपने वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो वीडियो को ज़रूर देखें। वीडियो की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। आज हम बात करेंगे piles की symptoms, उसके कॉजेज़, home remedies और homeopathic medicine के बारे में। अगर आप piles की समस्या से परेशान हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। पूरी जानकारी के लिए वीडियो के एंड तक मेरे साथ बने रहिए। दोस्तों, एलोपैथिक में piles के लिए ऑपरेशन सजेस्ट किया जाता है, बट होम्योपैथिक से आप इसे जड़ से ख़त्म कर सकते हैं, रूट से ख़त्म कर सकते हैं। दोस्तों, जानते हैं इसके कॉजेज़ के बारे में, किन कारणों से यह होता है। इसका फर्स्ट मेन कॉज है क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन। बहुत लंबे समय से आपको कब्जियत की शिकायत है, हार्ड स्टूल पास हो रहा है, मोशन के बाद आपको लंबे समय तक पेन रहता है। दोस्तों, जानते हैं इसके symptoms के बारे में, जिससे आपको पता चले कि आपको piles है या नहीं। मोशन में ब्लीडिंग का बहुत ज़्यादा होना, मोशन के दौरान और मोशन के बाद लंबे समय तक पेन का रहना, बैठने में बहुत ज़्यादा तकलीफ होना, हार्ड स्टूल पास होना, itching and burning in anus होता है। दोस्तों, piles के फोर स्टेजेस हैं। फर्स्ट स्टेज में क्या होता है कि piles एनस के अंदर ही रहता है, वह एनस के बाहर नहीं आता। इसे इंटरनल piles भी कहते हैं। सेकेंड स्टेज में क्या होता है कि piles एनस के बाहर आता है मोशन के दौरान और अपने आप मोशन के बाद अंदर चला जाता है। थर्ड स्टेज में क्या होता है, मोशन piles जो होता है वो मोशन के दौरान बाहर आता है और मोशन के बाद अंदर नहीं जाता है, उसे मैनुअली पुश करना पड़ता है। फोर्थ स्टेज में क्या होता है, piles जो होता है वो परमानेंटली बाहर ही रह जाता है, वह पुश करने से भी अंदर नहीं जाता। जानते हैं दोस्तों इसके homeopathic medicine के बारे में, वो कौन सी homeopathic medicine है जिसको लेने से आप इसे परमानेंटली क्योर कर सकते हैं। पहला फर्स्ट मेडिसिन है हेमेमिलिस मदर टिंचर। दोस्तों, Hamamelis mother tincture bleeding piles के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है, क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। अगर आपको पेन हो रहा है लंबे समय तक मोशन के बाद, तो इसके लिए भी बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है मेडिसिन। सीवियर फ्रंटल हेडेक होता है उसके लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। सेकेंड homeopathic medicine है Capsicum 200। दोस्तों, कैप्सिकम नाम से ही सजेस्ट हो रहा है, जैसे कि मिर्ची खाने से बर्निंग सेंसेशन होता है, तो इसमें भी आपको इस मेडिसिन, यह मेडिसिन भी उनके लिए बहुत ज़्यादा सुटेबल है जिन्हें सीवियर बर्निंग पेन होता है मोशन के बाद या मोशन के दौरान।
यह उन लोगों को ज़्यादा सूट करता है जो फैट होते हैं, लेज़ी होते हैं और ज़्यादा आराम करना उनको पसंद करता करते हैं और बहुत जल्दी थक जाते हैं। थर्ड मेडिसिन है paeonia, paeonia 200। दोस्तों पियोनिया बाइटिंग और ईचिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। bleeding piles के लिए भी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। बाइटिंग यानी कि कांटे जैसी चुभन होती है एनस में, ऐसा लगता है कि कांटे चुभ रहे हैं, चुभन सी होती है, उसके लिए ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। हेमेमेलिस जो होता है वह ऐसा लगता है कि वेट रखा हुआ है एनस पे, कोई भारी वेट रख दिया गया है, ऐसा फीलिंग आता है। दोस्तों इसके डोसेज के बारे में जानते हैं। हेमेमेलिस मदर टिंचर आपको 20 ड्रॉप्स half cup water में दिन में 4 बार लेना है और Capsicum 200 और आपको paeonia 200 4 pills 4 times a day लेना है। और अगर आप लिक्विड फॉर्म में ले रहे हैं तो 2 ड्रॉप्स डायरेक्टली ऑन टंग लेना है दिन में 4 बार। यह आपको किसी भी होम्योपैथिक शॉप पर मिल जाएगी। दोस्तों जानते हैं अब home remedies के बारे में, जिसको करने से आप घर बैठे ही इसको जल्दी रिलीव कर सकते हैं। First first and foremost and important है सिट्स बाथ। सिट्स बाथ में दो, दोस्तों आपको एक टब लेना है जिसमें वार्म वाटर लेना है, उसमें आपको 15 से 20 मिनट तक लेना है। इसमें आपको यह ऐसा करने से आपको ईचिंग और उसके जो वेन्स सूज जाती हैं, फूल जाती हैं, उसको उसको इफ़ेक्टिवली यह रिलीव करता है। ऐसा करने से इसको दिन में 3 से 4 बार अगर आप कर सकते हैं तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना चाहिए। एलोवेरा जेल या फिर कोकोनट ऑयल उस जगह पर अप्लाई करना चाहिए। आइस पैक्स अप्लाई करना चाहिए। हाई फाइबर डाइट लेना चाहिए। तीखा मसालेदार आपको नहीं खाना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको सही समय पर मिलती रहें। Thank you so much.